नमस्कार दोस्तों, रोजाना पिस्ता खाने से मिलेंगे गजब के फायदे। दोस्तों, पिस्ता का सेवन करने से सेहत को कई तरह के लाभ मिलते हैं। पिस्ता गुणों का भंडार होता है। पिस्ता में vitamin B six, vitamin A, vitamin E, vitamin C, vitamin K, protein, calcium, potassium, magnesium, manganese, phosphorus, thiamine, copper और एंटीऑक्सीडेंट जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो स्वास्थ्य से जुड़ी कई सारी समस्याओं को दूर करने में मदद करते हैं। पिस्ता का सेवन करने से डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में मदद मिलती है, साथ ही ये हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। रोज़ाना पिस्ता का सेवन करना शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। तो आइए जानते हैं पिस्ता का सेवन करने से आपकी सेहत को मिलने वाले फ़ायदों के बारे में। नंबर एक, आँखों के लिए फ़ायदेमंद। पिस्ता विटामिन ई का अच्छा स्रोत होता है, जो आँखों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण होता है। यह आँखों की सेल्स को सुरक्षित रखने में मदद करता है और आँखों के संक्रमण से बचाने में मदद कर सकता है। पिस्ता में मौजूद जिंक रेटिना की सुरक्षा करता है और आँखों को संक्रमण से बचाता है। नंबर दो, डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद। पिस्ता एक उच्च पोषण और कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला आहार होता है, जिससे ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। यह भूख को कंट्रोल करता है, जिससे आप अधिक खाने से बच सकते हैं। इसमें मौजूद Healthy फैट भोजन को पचाने में आपकी मदद करता है और ब्लड शुगर को नियंत्रित करता है। नंबर तीन, खून की कमी दूर करे। पिस्ता में आयरन की मात्रा अच्छी होती है, जिसे खाने से एनीमिया की समस्या दूर रहती है। रोज़ाना पिस्ता खाने से शरीर में खून बढ़ता है और हीमोग्लोबिन में सुधार आता है। पिस्ता खाने से शरीर में एनर्जी बनी रहती है। नंबर चार, इम्यूनिटी मजबूत बनाए। जिंक और विटामिन बी सिक्स से भरपूर पिस्ता खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत बनती है। बदलते मौसम में इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए पिस्ता ज़रूर खाएं। रोज़ाना पिस्ता खाने से दिमाग और आंखें Healthy बनती हैं। नंबर पाँच, हार्ट को बनाए Healthy. पिस्ता में पाया जाने वाला विटामिन ई एक प्रकार का एंटीऑक्सीडेंट है, जो हार्ट सेल्स को सुरक्षित रखने में सहायक होता है। इसके साथ ही इसमें मौजूद मैग्नीशियम से कार्डियक गतिविधियों को सहायता मिलती है। इस तरह ये हार्ट हेल्थ को बढ़ावा देते हैं। नंबर छः, वजन घटाने में मदद। रोज़ाना पिस्ता खाने से वजन घटाने में भी मदद मिलती है। पिस्ता में भरपूर फाइबर पाया जाता है, जो भूख को कंट्रोल करता है। इससे पेट और पाचन संबंधी समस्याएं कम होती हैं और डाइजेशन मजबूत बनता है। नंबर सात, त्वचा को बनाए मुलायम। पिस्ता में विटामिन ई पाया जाता है, जो आपकी स्किन के लिए वरदान से कम नहीं होता।
यह आपके स्किन की इलास्टिसिटी को नेचुरली बढ़ाता है, जिससे झुर्रियाँ और फाइन लाइंस कम होती हैं। साथ ही यह आपकी त्वचा को यूवी रेंज से भी बचाता है, जिससे सन डैमेज की वजह से होने वाली परेशानियों से बचा जा सकता है। इसमें कई फैटी एसिड होते हैं जो स्किन को मॉइस्चराइज रखने में मदद करते हैं। दोस्तों, पिस्ता स्वास्थ्य के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है, लेकिन इसका ज़रूरत से ज़्यादा सेवन करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। एक्सपर्ट के अनुसार व्यक्ति को दिन में एक से दो पिस्ता का सेवन करना चाहिए। पिस्ता खाने से पहले यह भी याद रखें कि पिस्ता की तासीर गर्म होती है, इसलिए गर्मियों में इसका ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, यह थे पिस्ता खाने के कमाल के फ़ायदे। वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आई हो और अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय श्री कृष्णा अवश्य लिखें और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। स्वस्थ रहो और मस्त रहो।